स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, Gurugram Marathon के पहले संस्करण के ब्रांड एम्बेसडर कौन बना या बनी है? A cricketer Shikhar Dhawan, B पहलवान Babita Phogat, C boxer Vijender Singh, D इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए क्रिकेटर शिखर धवन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। लेजर वैली पार्क में मैराथन एक्सपो का आयोजन किया जाएगा, जिसमें प्रतिभागियों को मैराथन किट दी जाएगी। प्रशासन ने अधिकतम भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए कई धावक समूहों, विश्वविद्यालयों, कॉलेजों, स्कूल संघों, शहर के सभी कॉरपोरेट्स और नागरिक समूहों के साथ कई बैठकें की। क्रिकेटर शिखर धवन इस आयोजन के ब्रांड एम्बेसडर हैं। मैराथन को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया है। इनमें से तीन प्रतिस्पर्धी हैं, जिनमें विजेताओं को नगद पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। Gurugram Marathon के पहले संस्करण के लिए अब तक सत्ताईस हजार से अधिक लोगों ने पंजीकरण कराया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन किस वर्ष शुरू किया गया था? ए 2013, बी 2014, सी 2015, डी 2016। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी 2014। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। यह मिशन वर्ष 2014 में लॉन्च किया गया था और इसे आवास तथा शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य कौशल विकास के माध्यम से स्थायी आजीविका के अवसरों में वृद्धि करके शहरी गरीबों का उत्थान करना है। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है। केंद्र और राज्यों के बीच वित्तयन का अनुपात पचहत्तर अनुपात पच्चीस होगा। पूर्वोत्तर राज्यों तथा विशेष श्रेणी के लिए यह अनुपात नब्बे अनुपात दस का होगा। इसके लक्षित लाभार्थी शहरी गरीब, सड़क विक्रेता, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले, बेघर, कूड़ा बीनने वाले, बेरोजगार और दिव्यांग हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम भारत में किस वर्ष से कार्य कर रहा है? ए उन्नीस सौ सैंतालीस, बी उन्नीस सौ पचास, सी उन्नीस सौ इक्यावन, डी उन्नीस सौ पचपन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी उन्नीस सौ इक्यावन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से भारत में मानव विकास के लगभग सभी क्षेत्रों में कार्य कर रहा है। भारत सरकार और विकास भागीदारों के साथ मिलकर गरीबी उन्मूलन, असमानताओं को कम करने, स्थानीय शासन को मजबूत करने, सामुदायिक लचीलेपन को बढ़ाने, पर्यावरण की रक्षा, नीतिगत पहल और संस्थागत सुधारों का समर्थन करने तथा सभी के लिए सतत विकास को गति प्रदान करने हेतु कार्य करता है। संयुक्त राष्ट्र 1945 में स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। वर्तमान में इसमें शामिल सदस्य राष्ट्रों की संख्या एक सौ तिरानवे है। इसका मिशन एवं कार्य इसके चार्टर में निहित उद्देश्यों और सिद्धांतों द्वारा निर्देशित होता है तथा संयुक्त राष्ट्र के विभिन्न अंगों व विशेष एजेंसियों द्वारा इन्हें कार्यान्वित किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के कार्यों में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा बनाए रखना, मानवाधिकारों की रक्षा करना, मानवीय सहायता पहुंचाना, सतत विकास को बढ़ावा देना और अंतर्राष्ट्रीय कानून का भलीभांति कार्यान्वयन करना शामिल है। अगला प्रश्न है, Dharma Guardian किन देशों के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? ए, भारत और बांग्लादेश, बी, भारत और श्रीलंका, सी, भारत और जापान, डी, भारत और मालदीव। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, भारत और जापान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में भारतीय और जापानी थल सेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास Dharma Guardian का पांचवां संस्करण राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में शुरू हुआ। दो सप्ताह का यह अभ्यास भारत और जापान में वैकल्पिक रूप से आयोजित किया जाने वाला एक वार्षिक अभ्यास है। जापानी दल का प्रतिनिधित्व चौंतीसवीं इन्फेंट्री रेजिमेंट के सैनिकों द्वारा किया जा रहा है और भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व राजपूताना राइफल्स की एक बटालियन द्वारा किया जा रहा है। इस अभ्यास का उद्देश्य संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत अर्ध शहरी वातावरण में संयुक्त अभियानों को अंजाम देने के लिए सैन्य सहयोग को बढ़ावा देना और संयुक्त क्षमताओं को बढ़ाना है। यह आयोजन उच्च स्तर की शारीरिक फिटनेस, संयुक्त योजना, संयुक्त सामरिक अभ्यास और विशेष हथियार कौशल की बुनियादी बातों पर केंद्रित होगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर पर निम्नलिखित में से किस वर्ष में हस्ताक्षर किए गए थे? ए 1914, बी उन्नीस सौ उनतालीस, सी 1942 या डी 1945। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी 1945। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संयुक्त राष्ट्र का चार्टर संयुक्त राष्ट्र का संस्थापक दस्तावेज है। इस पर 26 जून 1945 को सैन फ्रांसिस्को में हस्ताक्षर किए गए और 24 अक्टूबर 1945 को यह लागू हुआ। संयुक्त राष्ट्र अपने अद्वितीय अंतर्राष्ट्रीय चरित्र और अपने चार्टर में निहित शक्तियों के कारण विभिन्न प्रकार के मुद्दों पर कार्रवाई कर सकता है, जिसे एक अंतर्राष्ट्रीय संधि माना जाता है। इस प्रकार संयुक्त राष्ट्र चार्टर अंतर्राष्ट्रीय कानून का एक साधन है और संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देश इससे बंधे हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का प्राथमिक न्यायिक निकाय अपने कानून द्वारा संचालित होता है, जो संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अभिन्न अंग के रूप में संलग्न है। अगला प्रश्न है, अमृत भारत स्टेशन योजना निम्नलिखित में से किस वर्ष शुरू की गई थी? ए 2020, बी 2021, सी 2022 या डी 2023। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी 2023। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अमृत भारत स्टेशन योजना का लक्ष्य देश भर में 1309 स्टेशनों का पुनर्विकास करना है। यह पुनर्विकास आधुनिक यात्री सुविधाएं प्रदान करने के साथ साथ इंटरमोडल एकीकरण तथा यात्रियों के लिए सुव्यवस्थित दिशा निर्देश की सुविधा प्रदान करने के लिए साइनेज यानी संकेतों के माध्यम से सुविधा भी सुनिश्चित करेगा। यह योजना रेल मंत्रालय द्वारा फरवरी 2023 में शुरू की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष विश्व बैंक की स्थापना की गई थी? ए 1944, बी 1945, सी 1946 या डी 1947। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 1944। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। इसे वर्ष 1944 में आईएमएफ के साथ मिलकर पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक यानी आईबीआरडी के रूप में स्थापित किया गया था। बाद में यह आईबीआरडी विश्व बैंक बन गया। विश्व बैंक समूह पांच संस्थानों की एक अनूठी वैश्विक साझेदारी है। यह विकासशील देशों में गरीबी को कम करने और साझा समृद्धि का निर्माण करने वाले स्थायी समाधानों के लिए कार्य कर रहा है। विश्व बैंक संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट एजेंसियों में से एक है। अगला प्रश्न है, स्तन कैंसर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक ऐसा रोग है जिसमें असामान्य स्तन कोशिकाएं नियंत्रण से बाहर हो जाती हैं और ट्यूमर का रूप ले लेती हैं। दो, स्तन कैंसर कोशिकाएं दूध नलिकाओं या स्तन के दूध उत्पन्न करने वाले लोबुल के अंदर शुरू होती है। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। यह एक ऐसा रोग है जिसमें असामान्य स्तन कोशिकाएं नियंत्रण से बाहर हो जाती हैं और ट्यूमर का रूप ले लेती हैं। यदि ध्यान न दिया जाए तो ट्यूमर पूरे शरीर में फैल सकता है और घातक हो सकता है। स्तन कैंसर कोशिकाएं दूध नलिकाओं या स्तन के दूध उत्पन्न करने वाले लोब्यूल के अंदर शुरू होती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य Khelo India Youth Games यानी के आई वाई जी 2024 का मेजबान राज्य था? A Bihar, B Rajasthan, C Maharashtra, D Tamil Nadu. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी तमिलनाडु। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। तमिलनाडु ने चार शहरों चेन्नई, मदुरै, त्रिची और कोयम्बटूर में के आई वाई जी 2024 की मेजबानी की। के आई वाई जी 2024 में पूरे देश से छप्पन सौ से अधिक एथलीटों ने भाग लिया। के आई वाई जी 2024 तमिलनाडु में 26 खेलों में कुल 926 पदक, 278 स्वर्ण, 278 रजत और 370 कांस्य पदक प्रस्तावित थे। महाराष्ट्र ने संतावन स्वर्ण पदक, 48 रजत और तिरपन कांस्य के साथ पदक तालिका में शीर्ष पर रहकर Khelo India Youth Games खिताब को अपने पास बनाए रखा है। यह उनका चौथा के आई वाई जी खिताब था। मेजबान राज्य तमिलनाडु 38 स्वर्ण, 21 रजत और उनतालीस कांस्य पदक हासिल कर अपने अब तक के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के साथ दूसरे स्थान पर रहा। हरियाणा, जिसने दो के आई वाई जी खिताब जीते हैं, 35 स्वर्ण, 22 रजत और 46 कांस्य पदक के साथ तीसरे स्थान पर रहा। स्क्वैश ने इस वर्ष के आई वाई जी में पदार्पण किया, जबकि सिलंबम स्वदेशी मार्शल आर्ट का एक रूप इस खेल का हिस्सा रहा। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। पहली प्राथमिक कृषि ऋण समिति यानी PACS का गठन किस वर्ष किया गया था? ए 1904, बी 1910, सी 1950, डी 1972। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। शुक्रिया।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।